हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का अपने YouTube channel Vinay computer academy में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग माइक्रोसॉफ्ट powerpoint पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम माइक्रोसॉफ्ट powerpoint का विंडो ओपन करेंगे। तो विंडो कैसे ओपन करते हैं उसको देखें। हम जाएंगे स्टार्ट मेनू में, यहाँ पे आप क्लिक करिए। इसके बाद इसमें देखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट powerpoint का ऑप्शन अगर आप लोगों को नहीं मिलेगा तो वैसे तो इसमें मिल जाएगा, अगर नहीं मिल रहा है तो आप जाएंगे ऑल प्रोग्राम में। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस यहाँ पे दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट powerpoint का ऑप्शन आपको ज़रूर मिलेगा। जैसे ही इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो माइक्रोसॉफ्ट powerpoint का विंडो ओपन हो जाएगा। तो हम जो है माइक्रोसॉफ्ट powerpoint का यहाँ पे शॉर्ट नोट बना दिए हैं और इसका जो है पीडीएफ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम दे देंगे, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। आप लोगों को कुछ नोट नहीं करना है, बस केयरफुली इस वीडियो को देखना है और समझना है। तो आज हम इसका बेसिक बता रहे हैं, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में प्रेजेंटेशन बनाना बताएंगे। तो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं MS PowerPoint. और यह वीडियो किन लोगों के लिए है जो KVS JSA का CPT एग्ज़ाम देना चाह रहे हैं, या फिर SSC CHSL का, या फिर बैंक का, या फिर रेलवे, या फिर ऑल टाइप्स ऑफ, यानी कि कोई भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम हो गया, और ट्रिपल सी में आने वाले क्वेश्चंस जो MS Powerpoint से बनते हैं, तो उन सभी को आप लोग यहाँ से कवर कर पाएंगे। और कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, हर एक टॉपिक को हम डिटेल्स में आपको बताएंगे, यानी कि जीरो से लेकर के एडवांस लेवल तक हम आपको ले जाएंगे। इसके बाद हम शुरू करते हैं powerpoint. तो जैसा कि हमने हमने स्टार्टिंग में बताया कि ओपन कैसे करेंगे विंडो को और एक दूसरे तरीके से कैसे ओपन करेंगे उसको यहाँ से आप लोग जानें। तो यहाँ पे है विन प्लस are, यानी कि विंडो लोगो प्लस are आप शॉर्टकट की प्रेस करिए। इसके बाद आप वहाँ पे पावर पी एन टी लिखेंगे और उसके बाद जैसे ही आप इंटर बटन प्रेस करेंगे या फिर ओके क्लिक करेंगे तो ओपन हो जाएगा आपका powerpoint का विंडो। तो देखते हैं कैसे करते हैं। यहाँ से मिनिमाइज़ करते हैं, हम आ गए डेस्कटॉप पर। यहाँ से आप लोग करिए विंडो लोगो प्लस are.
यहाँ से विंडो लोगो आर करिए तो ये जो है रन का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और इसमें आपको लिखना है पावर पी एन टी। उसके बाद कीबोर्ड से इंटर बटन प्रेस करिए या फिर यहाँ से ओके को क्लिक करिए, तुरंत आपका powerpoint का विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आता है बाय डिफ़ॉल्ट सेव लोकेशन। एक हम कंट्रोल एन करके न्यू विंडो ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे हम आप लोगों को करते हुए, यानी कि कैसे किया जा रहा है, कैसे हो रहा है, उसको दिखाते हुए हम चलेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है बाय डिफ़ॉल्ट सेव लोकेशन, यानी कि सेव करते टाइम अगर हम कोई लोकेशन नहीं देते हैं तो वो कहाँ जा कर के सेव होगा, तो डॉक्यूमेंट में सेव होता है। बाय डिफ़ॉल्ट किस में सेव होगा, डॉक्यूमेंट में सेव होगा। जैसे ये हमारा फाइल है, अगर हम फाइल में यहाँ पे जा कर के सेव के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखेंगे लिखा है डॉक्यूमेंट्स। अब चाहे एम एस वर्ड का फाइल हो जाए, चाहे एम एस एक्सेल का हो जाए, जब हम उसको सेव करेंगे, कोई लोकेशन सेलेक्ट नहीं करेंगे तो वह डॉक्यूमेंट में जा कर के सेव होगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट, तो powerpoint में या जो powerpoint है या प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है, powerpoint के पेज को हम स्लाइड कहते हैं। वर्क हम स्लाइड पर करते हैं। जैसे ये हमारा पेज है जिस पे हम ये लिखे हुए हैं, इसको हम बोलते हैं स्लाइड। और फाइल का डिफ़ॉल्ट नेम जो होता है प्रेजेंटेशन वन होता है। जैसे अगर हम यहाँ से दिखाएं, फाइल में जा कर के सेव को क्लिक करें तो यहाँ पे फाइल नेम देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है प्रेजेंटेशन वन, तो यह फाइल का डिफ़ॉल्ट नेम होता है। अगर आपसे पूछा जाए powerpoint का डिफ़ॉल्ट नेम क्या होता है, फाइल नेम क्या होता है, तो आप लोग बताएंगे प्रेजेंटेशन वन। ये सब जितने सब बता रहे हैं सब ये सब समझिए कि क्वेश्चंस आपके बता रहे हैं, यहीं सबसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके बाद फाइल का एक्सटेंशन नेम क्या होता है, तो डॉट पी पी टी, जो एम एस ऑफिस 2003 के हैं या फिर इससे पहले जो एम एस ऑफिस थे उसमें डॉट पी पी टी फाइल का एक्सटेंशन नेम हुआ करता था। इसके बाद 2007 या फिर 2010 या फिर 11 या फिर जो लेटेस्ट में 19 तक आए हैं उन सब का एक्सटेंशन नेम होता है डॉट पी पी टी एक्स। अगर हम पूछे टेम्पलेट का, टेम्पलेट फाइल का एक्सटेंशन नेम क्या होता है, तो आप लोग बताएंगे डॉट पी ओ टी एक्स। और अगर यह पूछें माइक्रो फाइल का एक्सटेंशन नेम क्या होता है, तब बताएंगे डॉट पी पी टी एम।
इसके बाद हमारा आता है एक्सेस टूल बार। इस विंडो की अगर हम बात करें तो यह जो रेड कलर में दिख रहा है, जो पहला लाइन होता है, इसको हम बोलते हैं टाइटल बार। जो भी लोग हमारा एम एस वर्ड का वीडियो नहीं देखे हैं तो सबसे पहले आप लोग जाएं एम एस वर्ड का home tab वीडियो देखें। इसमें हम home tab कहने का मतलब यह है कि अगर आप उसको देखे रहेंगे, इसमें जो है हम सब नहीं बताएंगे, क्योंकि bold, italic, underline, title bar ये सब जो होते हैं जो है हम आपको एम एस वर्ड में ही बता दिए हैं। तो पहले उसको आप कंप्लीट कर लीजिए, फिर इसके बाद इस वीडियो को देखिए तो ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा। हम यहाँ पे उस टॉपिक को लेंगे जो उससे थोड़ा अलग है या उससे थोड़ा सा अलग ऑप्शंस इसमें यूज हो रहे हैं, उन सबको देखेंगे। अब जो कॉमन है उसको हम छोड़ देंगे इसमें। इसके बाद आता है ये टाइटल बार, जैसे कि उसमें भी बताए हैं तो इसमें भी बता रहे हैं। ये टाइटल बार है, बस एक बार रिवीजन करवा दे रहे हैं। यहाँ से मिनिमाइज, मैक्सिमाइज, रिस्टोर, एक क्लोज बटन है। यहाँ से ये जो लेफ्ट कॉर्नर में है इसको हम बोलते हैं एक्सेस टूल बार। इसमें बाय डिफ़ॉल्ट क्या ओपन है, ये जो हम बता रहे हैं यह एम एस ऑफिस 10 है, तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट क्या ओपन रहता है, तो सेव, अंडू एंड रिपीट। इसका कमांड क्या होता है, कंट्रोल एस से सेव होता है, कंट्रोल जेड से अंडू होता है, कंट्रोल वाई से रिपीट होता है। तो यहाँ पे ये जो आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं एक्सेस टूल बार। यहाँ पे देख रहे हैं तो सेव है, यहाँ से अंडू, यहाँ से रीडू या फिर रिपीट। इसके बाद यहाँ पे अगर हम देखें customise quick access tool bar, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो चेक है वो आपका यहाँ पे शो कर रहा है। अगर यहाँ से न्यू करना है या फिर ओपन करना है, न्यू कर लेंगे तो यहाँ पे एक आ जाएगा। जब हम इसको क्लिक करेंगे तो न्यू विंडो ओपन हो जाएगा। तो जो भी ज़रूरी है, ज़रूरत है आपको, यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। तो एक बार आप इसको भी पढ़ लीजिएगा, आपसे पूछेगा कि एक्सेस टूल बार में कौन सा ऑप्शन नहीं होता है, तो इन तो क्या करेगा, तीन इसमें से दे देगा, एक अलग से दे देगा, वही आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि कौन सा ऑप्शन नहीं होता है। तो यही सब आपको ध्यान से पढ़ने होते हैं। जैसे क्या क्या है इसमें, न्यू है, open, save, email, quick print, print preview and print, spelling, undo, redo, slide show from beginning, open recent file, more commands, इसके बाद शो बेलो दी रिबन। तो ये सब इसमें ऑप्शंस हैं।
इसके बाद हमारा आता है, अब हम पढ़ेंगे home tab. तो इस वीडियो में हम home tab को कंप्लीट करेंगे कि home tab से कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं या फिर home tab से कैसे क्वेश्चन बनते हैं। तो home tab जो है, home tab में यहाँ से यहाँ तक अगर इस बॉक्स की हम बात करेंगे, जैसे कि यहाँ से यहाँ तक अगर आप देख रहे हैं तो इसको हम बोलते हैं रिबन। जैसे हम माउस ले जा रहे हैं, यह पूरा हमारा कहलाएगा home tab का रिबन। और यह जो रिबन है यह ग्रुप, commands और मेनू टैब, इन तीन ऑप्शन से मिल करके बने होते हैं। ग्रुप क्या होता है, तो जैसे ये इतना ऑप्शन, जैसे अगर हम आपको दिखाएं यहाँ से ये इतना जो है ये Clipboard का ऑप्शन है, यानी कि यह जो ग्रुप है Clipboard का ग्रुप है, और यह जो है स्लाइड का ग्रुप है, और इतना जो है ये Font का ग्रुप है, और इसके बाद जो है ये आपका Paragraph, Paragraph के बाद ये आपका आ जाएगा Drawing का, और ये आ जाएगा आपका Editing का। तो ये क्या है, ये आपके ग्रुप हैं। तो ये जो रिबन है पूरा यहाँ से यहाँ तक, या जो रिबन है इसको सिक्स पार्ट में हमने डिवाइड कर दिया है, यानी कि इस रिबन के टोटल छः ग्रुप हैं और इस ग्रुप में commands दिए गए हैं, commands हैं। और तो देखें तो इसमें जो है ये पूरे जो हमारा रिबन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसको जो है हम छः ग्रुप में डिवाइड किए हैं। इतना ये Clipboard का है, ये स्लाइड का है, ये Font का है, ये Paragraph, ये Drawing और ये Editing. तो ग्रुप तो समझ में आ गया होगा। कमांड क्या है, जैसे इसमें लेआउट, रीसेट, न्यू, सेक्शन, ये सब क्या है, ये सब commands हैं। और इसके बाद मेनू टैब क्या होता है, तो मेनू टैब के बारे में अगर हम पढ़ेंगे, जैसे कि रुकिए पहले इसको हटाते हैं हम।
तो अगर हम मेनू टैब के बारे में पढ़ेंगे तो जब भी हम किसी मेनू पर माउस पॉइंटर लाकर क्लिक करते हैं तो उस मेनू की एक पुल डाउन लिस्ट प्रदर्शित होती है। इस लिस्ट में उस मेनू से संबंधित commands options के रूप में दी होती हैं। जैसे अगर हम बताएं, जैसे ये सेक्शन है, यह मेनू है, इसके ऊपर जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक पुल डाउन बन करके आता है। और इसमें क्या होते हैं, इसमें सबके commands दिए गए हैं, ये commands options हैं। ये जो ऑप्शन है कमांड की तरह, हमारे commands की तरह हैं। तो इसको हम commands बोलेंगे और ये हमारा कहलाएगा मेनू टाइप कहलाएगा। तो आपको समझ में आ गया तीनों। ग्रुप बोल सकते हैं, ये जो स्लाइड है ये स्लाइड का पूरा ग्रुप है। और कमांड क्या है, reset layout, section, new slide, ये क्या है आपके कमांड है। मेनू टैब जिसमें इस तरह से ओपन होकर के आए उसको हम बोलते हैं मेनू टैब। इसके बाद रिबन, हमने अभी आपको दिखाया था इस पूरे रिबन को छः ग्रुप में डिवाइड किए हैं। Number one clipboard, number two slide, number three font, number four paragraph, number five drawing और नंबर सिक्स Editing. इसके बाद अब हम देखेंगे clipboard, number one clipboard. अब आपसे क्वेश्चन में ये पूछ लिया कि Clipboard का ऑप्शन नहीं है, तो option number एक सेव कट कॉपी पेस्ट, तो आपको किस पे आंसर लगाना है, तो सेव पे, क्योंकि वह Clipboard का ऑप्शन नहीं है, वो फाइल का ऑप्शन होता है। तो Clipboard में कितने ऑप्शन आते हैं, तो cut copy paste format painter. यहाँ पे Clipboard में देखेंगे तो कट कॉपी पेस्ट और ये फॉर्मेट पेंटर आता है। कट का कमांड क्या होता है, control plus X copy, control plus C paste होता है कंट्रोल प्लस we. इसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है स्लाइड। तो स्लाइड में न्यू स्लाइड, यहाँ पे है न्यू स्लाइड, ये है लेआउट, रीसेट और सेक्शन। तो एक एक को हम समझते हैं। न्यू स्लाइड, इसका शॉर्टकट की होता है control plus M. New slide तब हम लेते हैं जैसे एक हम यहाँ पे लाते हैं, इसमें हम कुछ लिख लिए, अब इसके बाद हमको न्यू स्लाइड चाहिए तो यहाँ पे इसके ऊपर हम क्लिक कर देंगे तो एक नया स्लाइड हमारा आ जाएगा। या फिर कंट्रोल एम प्रेस करेंगे कीबोर्ड से तो भी हमारा न्यू स्लाइड आ जाएगा। तो इस तरह से न्यू स्लाइड हम क्या कर सकते हैं, इंसर्ट कर सकते हैं। इसके बाद आता है लेआउट। लेआउट अगर हम इसमें दिखाएं तो हमारा लेआउट ऐसे है, इसमें ऐसे है। तो इस पेज का जो है लेआउट हम इसको चेंज कर सकते हैं यहाँ से, जहाँ पे जैसा लेआउट का ज़रूरत है हम वैसे यूज करेंगे।
यह क्या करता है कि प्रेजेंटेशन बनाने में हमारी हेल्प करता है। जहाँ पे जैसा ज़रूरत वहाँ पे वैसा लेआउट यूज करेंगे। तो इस तरह से हम इसको चेंज भी कर सकते हैं यहाँ से। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारा रीसेट। रीसेट क्या होता है कि जैसे अगर हम आपको दिखाएं, यहाँ पे है रीसेट, तो रीसेट में अगर हम जा कर के क्लिक कर देंगे तो इसमें जितना भी फॉर्मेटिंग हम किए रहेंगे सब रिमूव हो जाएगा। किससे? रीसेट से। Control Z. इसके बाद हमारा आता है सेक्शन। तो सेक्शन को इस तरह से अगर हम आपको समझाएं तो इस, इस फाइल में अगर हम देख रहे हैं टोटल 19 स्लाइड हमने बनाया है। तो अगर एक एग्जांपल दें हम आपको कि आप कोई मैटर अगर टाइप किए हैं और वह 19 पेज का है, 19 पेज का है या फिर 20 पेज का है, और वह पूरा मैटर जो है आपने उसको 3 पार्ट में डिवाइड किया है। ऐसे समझ सकते हैं कि उसके 3 लेसन्स या फिर 3 चैप्टर्स हैं जो अलग-अलग हैं। आप उसको अलग-अलग किए हैं, यानी कि पूरा एक बुक ले लीजिए या फिर कोई भी नोट्स ले लीजिए और उसमें जो है पूरे पेज को, जैसे जितना भी पेज उसमें यूज किए हैं आप उसमें 3 चैप्टर कंप्लीट किए हैं या फिर 4 चैप्टर कंप्लीट किए हैं, तो उसको क्या कर सकते हैं, सेक्शन में डिवाइड कर सकते हैं। तो अगर हम चाहें ये जो 19 Slides हम, हम जो है बनाए हुए हैं इसको सेक्शन में डिवाइड कर दें तो यहाँ से हम इसको डिवाइड कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, रीनेम सेक्शन कर सकते हैं, रिमूव सेक्शन कर सकते हैं, रिमूव ऑल सेक्शन कर सकते हैं, इसके बाद कोलैप्स ऑल, इसके बाद एक्सपेंड ऑल। तो ये सब कैसे होंगे वो आगे हम चल करके आप लोगों को बताएंगे। अभी हम इसमें ये सीखेंगे कि home tab से क्वेश्चन कैसे आते हैं और कहाँ से पूछे जाते हैं। तो आपको ये दे देगा कि सेक्शन में कौन सा ऑप्शन नहीं होता या फिर कौन से ऑप्शन होते हैं, या फिर यह जो रिमूव सेक्शन होता है यह, यह जो है किस में मिलेगा, न्यू स्लाइड में मिलेगा कि लेआउट में मिलेगा कि रीसेट में मिलेगा कि सेक्शन में मिलेगा। तो यह आपको जो है आंसर लगाने पड़ेंगे। तो किस में होता है, सेक्शन में होता है। तो इस तरह से आंसर दिया जाता है। तो इतना कंप्लीट हो गया। इसके बाद आता है डुप्लीकेट स्लाइड और ऑब्जेक्ट। अगर कोई आप ऑब्जेक्ट या फिर शेप बनाए हुए हैं या फिर कोई स्लाइड है उसका आपको डुप्लीकेट या फिर उसका उसकी तरह से एक और बनाना है तो उसका शॉर्टकट की क्या होता है, कंट्रोल प्लस डी।
और ऑप्शन कहाँ पे आपको मिलेगा, तो न्यू स्लाइड में जाएंगे, इसके नीचे आपको मिलेगा डुप्लीकेट सेलेक्टेड स्लाइड। तो न्यू स्लाइड में कौन-कौन से ऑप्शन होते हैं, duplicate selected slide, slide from outline या फिर रीयूज स्लाइड। अच्छा, जैसे यहाँ पे अगर हम देखें तो हमने लिखा है पॉइंट नंबर टू Slides. अगर इसके नीचे हम जाएंगे तो देखेंगे Font हमको मिल गया, यहाँ पे स्लाइड है, यहाँ पे Font है। तो इसके नीचे एक और हमको चाहिए सेम इसी तरह से, तब हम क्या करेंगे, कंट्रोल डी कर देंगे। आप इसमें जो सेलेक्ट किए रहेंगे उसी का आपका डबल बनेगा, यानी कि उसी का आपका डुप्लीकेट बनेगा। या फिर अगर यहाँ से जा कर के इसके ऊपर क्लिक करेंगे तब आपका जा कर के होगा। जैसे हम क्लिक कर दिए तो देखिए यहाँ पे ये आ गया और सेम उसी तरह से एक स्लाइड हमारा और आ गया। तो यहाँ से आप डुप्लीकेट कर सकते हैं या फिर कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस डी कर सकते हैं। हम उसको डिलीट कर दिए। इसके बाद अब हमारा आता है point number three font. Font में क्या होता है, तो पहला ये Font फेस। Font फेस क्या होता है, जो आपका यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है इसको हम Font फेस के नाम से जानते हैं। यहाँ से हम चेंज भी कर सकते हैं जो भी हमको अच्छा लगेगा, अलग-अलग Font फेस है। इसके बाद यहाँ पे आता है Font साइज, यहाँ पे आता है increase font size, decrease font size. इसके बाद क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग, यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, फॉर्मेटिंग को क्लियर कर सकते हैं। जैसे यह जो है, अगर हम इसके ऊपर या इसको सेलेक्ट करके यहाँ से क्लिक कर देंगे तो इसमें जो भी फॉर्मेटिंग किए रहेंगे सब रिमूव हो जाएगा, सब क्लियर हो जाएगा। और अभी इसके पहले हम आपको बताए थे यहाँ से रीसेट से, रीसेट जब करते हैं तो इस स्लाइड पर जितने भी आप पॉइंट लिखे हुए हैं, जो भी मैटर आप लिखे हुए हैं, वो पूरे मैटर से आपका जो है फॉर्मेटिंग रिमूव हो जाएगा। और यहाँ से क्या होगा, जो आप सेलेक्ट किए रहेंगे बस वही रिमूव होगा। इसके बाद बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, यहाँ पे आपका है टेक्स्ट शैडो। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे टेक्स्ट शैडो है, अगर इसमें शैडो आपको देना तो यहाँ से आप शैडो इस तरह से दे सकते हैं। इसके बाद स्ट्राइक थ्रू, जैसे कि हम एम एस वर्ड में बताए हैं इसलिए यहाँ पे हम ज़्यादा नहीं समझाएंगे। यहाँ पे हमारा आता है कैरेक्टर स्पेसिंग, तो यहाँ से आप स्पेसिंग जैसे स्पेस भी दे सकते हैं, लूज में इतना, वेरी लूज इतना, यहाँ पे इतना होगा। कम करना तो यहाँ से आप कम भी कर सकते हैं। या फिर इसमें आकर के इसमें अगर हम बताएं कोई इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। अब हो सकता है कि दिखे, तो यहाँ से देखिए इसका जो स्पेस है बढ़ रहा है, यहाँ से इतना हो गया और कम हो गया और कम और कम और कम। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, कैरेक्टर स्पेस दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आता है चेंज केस, जो हमने एम एस वर्ड में बताया है। तो चेंज केस में कितने ऑप्शन होते हैं, तो इसमें पांच ऑप्शन होते हैं। कौन कौन से? Sentence case, lower case, upper case, capitalise each word और टोगल केस। और ये आपका Font कलर या फिर टेक्स्ट कलर होता है। यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है। अच्छा, अगर हम इसमें कुछ देखें Font में, तो डिफ़ॉल्ट Font साइज क्या होता है, 44 होता है। अगर हम यहाँ पे जा कर के दिखाएं, ऐसे क्लिक करें तो यहाँ पे लिख रहा है 44। तो जो Font की डिफ़ॉल्ट साइज होती है वह 44 होती है। इसके बाद डिफ़ॉल्ट Font साइज मिनिमम कितना होता है, 8 होता है, और डिफ़ॉल्ट Font साइज मैक्सिमम 72 होता है। अब हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ से, यहाँ पे देख रहे हैं कि जब हम क्लिक यहाँ पे कर रहे हैं तो डिफ़ॉल्ट में मिनिमम कितना दिख रहा है, 8 दिख रहा है, और मैक्सिमम 72 दिख रहा है। इसके बाद default font size of font 10, यानी कि Font 10 की डिफ़ॉल्ट साइज क्या होती है, तो 10.5 होती है। यह जो है M S Word, M S Excel से अलग है। जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो 8, 9, 10, इसके बाद 10.5 आता है। यहाँ पे 8, 9, 10, उसके बाद 10.5, जबकि एम एस वर्ड या एक्सेल में ऐसा नहीं होता है। 10 के बाद 11 आ जाता है या 10.5 नहीं दिया होता है। तो जो Font 10 का डिफ़ॉल्ट साइज होता है वो 10.5 होता है। तो इसको ध्यान में रखें, हो सकता है कि ये सब पूछें। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, Font साइज अगर डिफ़ॉल्ट ना दिया हो, ओनली आपसे पूछता है Font साइज मिनिमम कितना दे सकते हैं तो 1, और मैक्सिमम कितना कर सकते हैं तो 1800। किसमें, एम एस ऑफिस 2010 में। अगर 13 में जाएंगे उसमें थोड़ा अलग मिलेगा, तो जो अलग होगा तो वह मैक्सिमम नहीं पूछा जाएगा इसमें से। अगर हम 2013 लेते हैं तो यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट साइज होता है वो 60 आपको मिलेगा, डिफ़ॉल्ट साइज 60 मिलेगा। तो क्या होगा कि एम एस ऑफिस जैसे 2000 हमारा 13 आ गया या फिर 16 या फिर 19, तो हो सकता है कि उस सब में अलग हो। तो यह हम 10 में बता रहे हैं, अगर आपका 10 से क्वेश्चन आएगा तो यहाँ से इसको दे सकते हैं, और बाकी सब तो हमारा सब सेम रहता है। अच्छा, इसके बाद Font साइज पॉइंट वन, यानी कि जो Font की साइज होता है वो पॉइंट वन से इंक्रीज करता है, ये सभी में होता है। और इसके पहले जैसे एम एस वर्ड में पॉइंट फाइव से इंक्रीज करते हैं, एम एस वर्ड में या फिर एम एस एक्सेल में पॉइंट फाइव से इंक्रीज करते हैं। अगर जैसे हम आपको बताएं कि यहाँ पे हमने कोई भी, हमने यहाँ पे कुछ लिखा, अभी यहाँ पे 44 है, तो अगर हम इसका देना चाहें तो पॉइंट वन दे सकते हैं, 44.1, तो इतने से या पॉइंट वन से बढ़ेगा, इतना कर सकते हैं। और यही एम एस वर्ड में आप नहीं कर पाएंगे, एम एस वर्ड या फिर powerpoint में आप नहीं दे पाएंगे, उसमें पॉइंट फाइव से इंक्रीज करता है और इसमें पॉइंट वन से, powerpoint में पॉइंट वन से इंक्रीज करता है। इसके बाद title default font size 44। अच्छा, टाइटल की अगर हम बात करें तो जैसे यहाँ पे क्या है 44, ये जो टाइटल का डिफ़ॉल्ट साइज होता है, हम यहाँ पे अगर हम दिखाएं, ऐसे क्लिक करिए तो क्या है 44 है। और इसके बाद टाइटल डिफ़ॉल्ट Font फेस, तो सेलिब्री हेडिंग्स है, तो यहाँ पे अगर हम Font, Font फेस देखें तो यहाँ पे तो सेलिब्री हेडिंग्स है, और इसमें ये तो टाइटल होता है, ये होता है सब टाइटल। सब टाइटल का Font साइज हमारा होता है 32 और सब टाइटल का जो हमारा Font फेस होता है वो सेलिब्री बॉडी होता है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है। और एक चीज़ और आपको बताएं कि जो हमारा टाइटल होता है यहाँ पे इसका अलाइन हमारा सेंटर होता है और सब टाइटल का अलाइन लेफ्ट होता है, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो नेक्स्ट, इसके बाद हमारा आता है Paragraph. अब हम आ जाएंगे Paragraph में। तो Paragraph में align left, align right, align centre, justify, column, bullets numbering, decrease list level, increase list level, line spacing, text direction, align, convert to smart art. तो यहाँ पे Paragraph से इतने ऑप्शन आपको मिलेंगे। अगर आपको इसमें से क्वेश्चन ऐसे हम पूछ लें कि कन्वर्ट टू स्मार्ट ये ऑप्शन आपको कहाँ पे मिलेगा, ऑप्शन नंबर वन हमने दे दिया slide, option number two font, option number three paragraph, option number four drawing. तो आपको कौन सा लगाना है, Paragraph, क्योंकि यह जो ग्रुप है Paragraph के ग्रुप में आपका आता है। तो पॉइंट नंबर फोर में ये सब हम ग्रुप ही बता रहे हैं, ये फोर्थ ग्रुप है क्योंकि इस पूरे रिबन को सिक्स ग्रुप में हमने डिवाइड किया था।
तो यहाँ से आप लोग एक बार इस तरह से पढ़ करके याद कर सकते हैं। तो यही सब क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और क्या पूछेगा, और जो पूछेगा वो हम आपको बताएंगे, क्योंकि होम से बनने वाले, home tab से बनने वाले क्वेश्चन यहीं सबसे बनते हैं। अब इसमें आपको क्या देखना है, जैसे कि हम चले जाते हैं यहाँ पर, तो इस तरह से जो आता है वो आपका बुलेट कह कहलाता है, और one two three A B C D Roman में ये सब जो आपका है ये नंबरिंग कहलाएगा। यहाँ से ये तो पता है इंक्रीज लिस्ट और ये डिक्रीज लिस्ट। यहाँ से लाइन स्पेस को कम ज़्यादा हम कर सकते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट इसमें वन होता है। और इसके बाद अलाइन लेफ्ट, टेक्स्ट डायरेक्शन, अब जैसे हम यहाँ पे लिख दिए, यहाँ से टेक्स्ट डायरेक्शन आप जा कर के इस तरह से दे सकते हैं। जैसे हम और बड़ा लिख देते हैं, अब यहाँ से टेक्स्ट डायरेक्शन में जा कर के तो इस तरह से जैसा भी डायरेक्शन आपको देना है यहाँ से आप दे सकते हैं। ये टेक्स्ट डायरेक्शन होगा। इसके बाद अलाइन टेक्स्ट, टॉप में रखना है कि मिडिल में रखना है कि बॉटम में रखना है, तो इस तरह से आप जो है रख सकते हैं। इसके बाद कन्वर्ट टू स्मार्ट आर्ट, अब इसके बारे में अगर हम बताएं, यहाँ से इसको टॉप कर लेते हैं, तो अगर हम ये जो हमने बुलेट दे करके बनाया है इसको स्मार्ट आर्ट में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पे जा कर के आप ये ऐसे कन्वर्ट कर सकते हैं इस तरह से, तो आपका यह कन्वर्ट हो जाएगा। चलिए कंट्रोल जेड, तो यहाँ से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। ये आपका कंप्लीट हुआ Paragraph. इसके बाद हम आते हैं Drawing में, तो ये टूल बॉक्स हमारा हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हमारा है Drawing. तो टूल बॉक्स, इसके बाद arrange, quick style, shape fill, shape outline, shape effect. अब टूल बॉक्स में यहाँ से कोई भी आप शेप बना सकते हैं, जैसे कि एक रेक्टेंगल लेते हैं, यहाँ पे बना लेते हैं इस तरह से, इसको इधर रख लेते हैं और इसको हम क्या कर सकते हैं, अरेंज कर सकते हैं। Bring to front, send to back, bring forward, send backward, इसमें से आप जो है इसको अरेंज कर सकते हैं। क्विक स्टाइल में आने के बाद यहाँ से आप जैसा भी स्टाइल आपको पसंद है यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे इस तरह से। या फिर इसमें हमको क्या करना है, कलर फिल करना है तो यहाँ से हम कलर फिल कर सकते हैं। पिक्चर फिल करना है यहाँ से पिक्चर फिल कर सकते हैं। कोई ग्रेडियंट देना है तो यहाँ से ग्रेडियंट दे सकते हैं या फिर टेक्सचर दे सकते हैं इस तरह से। मान लेते हैं कि हम पिक्चर फिल कर लेते हैं एक, तो यहाँ से हम एक पिक्चर को सेलेक्ट करके इसमें फिल कर लिए। इसके बाद शेप आउटलाइन, यहाँ से शेप आउटलाइन का कलर रेड कर दिए और चाहते हैं कि थोड़ा सा इसको मोटा कर दें, इतना कर दिए। और डैशेज में देना है तो यहाँ से आप दे सकते हैं। तो ये था शेप आउटलाइन। इसके बाद आता है शेप इफेक्ट। तो इसमें जैसे भी इफेक्ट आपको देना है दे सकते हैं। ये शेडो है, रिफ्लेक्शन यहाँ से रिफ्लेक्ट करेगा, ग्लो इस तरह से आप ग्लो भी करवा सकते हैं, सॉफ्ट एज इस तरह से सॉफ्ट एज में आपका दिखेगा। बेवल में तो बॉर्डर से रिलेटेड जो भी उसको फॉर्मेट करेगा उससे है। थ्री डी रोटेशन यहाँ से आप इसको रोटेट भी कर सकते हैं। तो ये सब रहा, ये सब रहा Drawing से रिलेटेड। अब हम आते हैं Editing. नेक्स्ट हमारा है Editing. तो इसमें क्या है, फाइंड रिप्लेस सेलेक्ट। तो यहाँ से आप फाइंड कर सकते हैं, रिप्लेस करना है रिप्लेस कर सकते हैं। कंट्रोल एफ से फाइंड होता है, कंट्रोल एच से रिप्लेस होता है और कंट्रोल ए से सेलेक्ट ऑल, यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। अच्छा, इस सेलेक्ट में और क्या ऑप्शन होते हैं, कौन commands होते हैं, तो सेलेक्ट ऑल होता है, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट होता है, इसके बाद सिलेक्शन पैन होता है। तो इस तरह से आप लोग क्या करेंगे, इसको एक बार रिवीजन कर लेंगे कि कौन सा ऑप्शन कहाँ कहाँ पे है, किस ग्रुप में है, उसको आप याद कर लेंगे। और इतना अगर आप याद कर लेंगे तो कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो home tab से पूछा जाए और आप लोग उसका आंसर ना दे पाएँ। तो फ्रेंड्स, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Take care, bye bye.